तो क्या होगा अगर आपको survive करना पड़े 100 days as a stone सोचो कि आप एक stone हो और एकदम से एक दिन आप बदल जाते हो एक mutant stone में तो as a stone मेरे यहापे सबसे बड़े दुश्मन है miners और इन सब के अलावा यहापे और ऐसे 7 bosses है जो की बने अलग-अलग block से और वो लोग पूरे इस world को तबा करना चाते है तो क्या मैं उनको रोख पाऊँगा और क्या मैं यहापे 100 days survive कर पाऊँगा जानने के लिए इस वीडियो का एंटर के देखते है न तो अगर यह वाला वीडियो अचा रखते है तो इस वीडियो को लाइक करो और इस वीडियो में मुझे चाहिए 5000 लाइक्स और नीचे जो तुम्हें सब्सक्राइब का बटन दिखरा है जली से उसे दबा दो तो मैं यहापे स्पॉन होता हूँ as a stone और मैं एकदम छोटा सा stone था और एकदम क्यूट सा भी तो मैं यहाँ होँआ पहले देखता हूँ अपने आजू बाजू में तो मुझे यहाँ पर कोई नहीं दिखता है और उसके बाद मैं यहाँ पर ढूंडता हूँ कि कोई मेरे family वाले मिल जाए या और कोई stone यहाँ लेकिन मुझे कुछ नहीं मिलता है तो जब मैं यहाँ होँआ ढूंडता हूँ तो मुझे यहाँ पर मिलते कुछ pillars और उन सब मैं बने हुए था यहाँ पर creeper का मूँ तो मैं उनको और पास से आके देखता हूँ तो मैं आगे जाता हूँ और मुझे यहाँ पर दिखता है एक पेड़ तो मैं जली से यहाँ पर उस पेड़ को तोड़ना स्राट करता हूँ कि ताकि मुझे यहाँ पर कुछ भूड मिल जाए और जब मैं इस पेड़ को तोड़ के आगे निकलता हूँ और उसे पूछता हूँ कि वो कौन है और वो यहाँ पे क्या कर रहा है तो मुझे बताता है बहुत सारे पिलेजर्स है जो कि यहाँ पे ब्लॉक्स को मारना चाते है और इनके साथ यहाँ पे एक माइनर लोगों का ग्रूप यानि कि उसके अंदर बहुत सारे माइनर्स है जो क यहाँ पे blocks को mine करते हैं और इनी लोग ने यहाँ पे इन blocks को बनाया है शायद और इनके ओपर यह लोग experiment भी कर रहे हैं और यहाँ पे already 7 blocks के ओपर यह लोग experiment कर चुके हैं तो फिर मैं इसे बोलता हूँ कि यार हम दोनों के पास तो same ताकत है लेकिने बोलता है नहीं कि मेरे पास यहाँ पे ज्यादा हाट से सबसे और मैं यहाँ पे कुछ अलग unique हूँ और उसी time पे मुझे देता है ग्रीन कलर का apple और यह ग्रीन कलर का apple तो मैं आज तक नहीं देखा था और जैसे मैं खाता हूँ और यहाँ पे मैं और भी ज्यादा बड़ा अला stone बन जाता हूँ औ और उसके बाद यहाँ पे मुझे दिखता है एक पिलेजर जो की मारा था एक और dirt block को तो उसके बाद मैं पहले तो दूर से देखता हूँ क्योंकि उसके हाथ में था एक crossbow लेकिन जब मेरा दोस बोलता है कि भाई उसको मारने से मैं पच्चा हूँ तो मैं जाता हूँ उसक बोलता हूँ कि मैं इस टीश का बदला लूँ आ बाद में और जब मैं आगे बढ़ता हूँ तो मुझे यहाँ पे दिखता है एक पेड़ तो मैं जल्दी से उसको भी तोड़ना स्टार्ट करता हूँ और यहाँ पे अपने लिए टूल बनाना स्टार्ट करता हूँ और उसके आस-पास में घुमता हो कुछ ताइम और उसके बाद मुझे यहाँ पर जो मेरा दोस होता है मिट्टी वो मुझे दिखाता है वो इन माइनर लोग का बेस यह लेकिन तुम देख सकते हो वहाँ पर कित्ते सारे मॉप्स है और साथ में यहाँ पर पागल सा पिलेजर भी जो कि सब को देखते मार रहा है ब्लॉक्स को यहाँ पर जस्ट हम लोग के पीछे में एक कोई तो विलेज यह लेकिन यह ना कोई नॉर्मल वाला विलेज नहीं है यहाँ पर बहुत सारे हरतिया रहे देखो है एंडर बल भी है तो एक दम चेस्ट के उपर है और जस्ट मेर बाजू में यहार बसे मुझे कैसी भी करके देखना ले तो काम करता हो सौड लेता हो और उसको मारता हो और उससे पहले कुछ खाता हूँ और यह रहा भाई मेरे सामने यहार अच्छो मैं इसको निप्टा दिया तो यह ना कोई नॉर्मल वाला टोटम नहीं है और शायद यहार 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 तो इसको भी रखता हूँ और यहाँ पे कुछ ट्राइडन टाइप का दिख रहा है मुझे और ढूनता हूँ यहाँ पे अंदर में कहा है अच्छा भाई देखो यह तो वही वाले मॉपस है जो कि हम सब को मार रहे थे हैं यहाँ पे ब्लॉक्स को और यहाँ पे ब्लॉक्स तो बना के रखा हूँ है और यहाँ पे पीछे मुझे दिख रहा है एक चेस्ट तो जैसे मैं वाले चेस्ट खोलता हूँ तो मुझे उसके अंदर मिलते है बहुत सारे ग्लास बोटल तो मैं उसमें से सिफ एक रखता हूँ और मेरे सामने में जो ग्रीन कलर का पोर्शन था उसको मैं रख लेता हूँ जल्दी से और फिर मैं वहाँ से बहार निकल जाता हूँ और एक्स्प्लोर करने के लिए और फिर उसके बाद मैं पहुछता है कैसी जेल टाइप की जगह में और यार भाई यह पेड है लेकिन यहाँ वाँ गुम सकता है और यहाँ पर लोग कुछ तो बहुत गलत कर रहे है इन लोग के साथ और यहाँ इसने तो जस्ट मेरे सर के उपर एक पेड डाल दिया आखिरकार मैं बच गया और लगता है कि अब नो यहाँ से भाग चुका है तो जली से मैं खाता हूँ यहाँ पर चिकन और यहाँ अब भाई अपने दोस्ट के से मरने के लिए नहीं छोड़ सकता हूँ लोग के पास एक मिनट यह क्या हो रहा है यहाँ मेरा पुरा सर बंचुका है नहीं यहाँ लगता है मेरा बेऊश हो गया इसलिए हम पूरी दुनिया कतम करना चाहते है और एक स्टोर हम को रोकेगा और यहारे कौन से साथ बॉस की बात करा था और भाई यह वाला गार तो भाई क्या पतर मुझे अंदर आके मार भी दे तो यार अब न मुझे जल से जल इस जेल से बाहा निकलना पड़ेगा और देखो इन लोग ने मेरे पूरे आइटम भी छीन लिया लेकिन एक मिन देखो यहाँ पर लोग एंडर पल चीनना भूल गया है यह बस मुझे देख के हैंपर तोड़ना पड़ेगा ओ फिर मुझे हेंपर टोड़ना पड़ेगा और देख conveniently यहाँ ऩिक देबी में बहुरना पड़ेगा यहाँ तो मैं इसको फोड़ता हूँ है और इसको फिकता हूँ मैं बाहर और फिर उसके बाद मैं यहाँ पर अपने लिए बना लेता हूँ एक pickaxe जो की होती है stone की और यही पर बहुत सार iron भी है तो इसको mine करता हूँ और उससे पहले कि यहाँ पर कोई mob या फिर और कोई player आ जाए तो फिर मेरे पास यहाँ पर iron हो जाता है बहुत सारा लेकिन केप के अंदर से किसी की आती आवाज और लग रहे है कि यहाँ पर कोई और माइनर आ चुका है तो इसको मैं कैसे बता हूँ और इसको मैं यहाँ नॉर्मल सा stone हूँ यार वह तो अच्छा है मैं gold का pickaxe लेकर आया था सब कुछ अच्छे तोड़ लूगा ठीक है इतना काफ करता है इतना सारा इक स्टेक आरे एक मिनिट यह कौन मारा मुझे इधर नई नई पागल है कि यह से मारा गया था मुझे ओ भाई छोड़ो जो भी है यार एक काम करता है अपना काम करता हो सकता है वह मुआ हूँ और अगर यहाँ पर यह देखता है एक stone को मूव होते हो और इसको मारते हुए और फिर ना शायद यहां पर बहुत जाए डर जाएगा और यहां से भागेगा तो इकाम करता हूँ इसको मारता हूँ मैं उसके पीछे आता हूँ तो लोग क्या बाता है आरन भी स्मेल टोन लगे और एक सेकंड यह ब्लॉक मैंने का प्लेस किया और मेरे जल्दी से अपने आरन लेके निकलता हूँ और अपने लिए पहले बना ले तो हमें एक आरन का आर्मर और चलते हैं यहां से बाहर चलता हूँ मैं जल्दी से बाहर यहर इस माइन से और काफी टाइम से मैंने आप ग्राइंड कीया था और देखो मेरे पास अभी यहां पू बढ़ना चाल वो चुका है और भाई एक मेड़ यह क्या बन चुका हूँ मैं तो एक काम करता हूँ अब न मैं जल्दी से यहाँ पर पूरा आर्मर पहन लेता हूँ तो एक काम करता हूँ अब मैं चलता हूँ जल्दी से मारने के लिए उस ट्री वाले मॉंस्टर को यानि कि त्री वाले mutant को और यह वो रहा मेरे सामने में और भाई इसको मारतो हूँ मैं एक दूए और यह तो जलना चाल हो चुका है और यह वैसे भी वोड की सबसे बड़ी कमजोरी होती है आग और यह बस मैं यही पर इसको मार सकता था लेकिन कुछ देर बाद यहाँ पर बच जाता है और मैं बहुत जाए दूर जाता हूँ और एकदम से मेरे पीचे-पीचे भागता हूँ और बीच-पीचे पता नहीं बहुत सारे पेड को भी स्पॉन कराता हूँ और फिर से मैं इसको आग के अंदर फिक देता हूँ और तब यहाँ पर यह एक और पेड को स्पॉन कर द भी एक दो हिट कर बाकी है, शाहिद अभी यहां पर ग्रीा नुटक्या थे पर उसका थे और पहुट सारे टूट चुका है और इसके मरने काथ आपे मुझे मिल चुका था है मार तो इनको और यहां पर एक दो और ऐसे प्रेजस को मैं मार दे तो लावा फिक के लेकिन एकदम से यहां पर इनको पुरा ग्रूप आ जाता है वह नहीं नहीं यहां पर तो शायद 20-30 मेरे पीछे बढ़ चुके तो मैं जली से इनको लावा में लेकर आता हूँ और इनको पुरा लावा फिकता हूँ और जली से यहां से खूच जाता हूँ और फिर रात होने तक के मैं इनकी पूरी बरबारी देखते रहता हूँ और फिर दीरे-दीरे करके यहां पर पूरा इनका बेस जल जाता है और अभी पूरा लावा का बेस बन चुगा था तो मुझे यहा वाली जगह के बारे बताया था यार भाई देखो यहां पर यहां पर फाल्टू में जलने लग गई और यहां तुमको एक और चीज बताना भूल गया था यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर जो च्ह बास है वो एकड़ अलक बायशल पासे है तो उसके बादो पाली बनाना चालो गया और इसके बूलता हू कि मुझे यहां Zent पर सब्लो करे लोकेशन और उसके बाद यहां कुछ हतियार तो यह मुझे यहां पर देती है क्रॉसबो और इस वाले क्रॉसबो से सामने वाले को पूरे आग लग जाती है तो मैं इसको मानना चालू करता हूँ नॉन स्टॉप और इसके अंदर भी कुछ ज्याद एदम था और आखिरकार मैं इसको इसी के क्रॉसबो से खत इसके पास एक ताकत थी कि यह कई पर भी सेंड को स्पॉन कर सकती थी तो मैं इसको मारता हूँ पहले जाके सौट से लेकिन इसके पास कुछ जादे दम होता है तो मैं यहां पर सोचता हूँ कि इसको मैं दूर से मारूँगा तो मैं यहां पर क्रॉसबो यूस करता हूँ औ लेकिन यह बीच बीच में यहाँ पर सैंड फेकते रहती है और मैं कैसे कहा उससे बचता है बचता बहुत मुश्किल से बीच बीच में तो सैंड पेकते है यह इस से मुझे बचना पड़ेगा और पस आफरी एक कुछ एट की बागी है और क्या बात है देखो यहाँ पर मैं अब दूर से मारतों पहले और देखो यहाँ पे तो भाई इसको आग लगना चालू हो चुकि है और शायद यह न कुछ बात भी करना चालता है और मैं तुझे आखरी वार्निंग अभी दूँगा कि भाई तू यह सब काम छोड़ दे और अच्छे से मेरी हल्प कर दे बागी आखरी हो देखो यह लिए कि ए लिए लयूल हो चुकह है अन्गे से मने सरे है और जल्मना दैमनर और चलते हैं की और बहुत ज्यादा मैंने के बाद मांत ले चलिब मैंने बहुत-स और इस से में बहुत-स और मैं जाओंगा यहाँ पर चौर्थ आले बॉस को मानने के लिए तो यार बस अभी coordinates के according तो मैं पहुच चुका हूँ और यहाँ पर तो बहुत साथ लोग मुझे non-stop मार रहे तो यहाँ पर मैं यहाँ पर मेरा खून चूस रहे इतने टाइम से लावा के अंदर गिनने के बाद भी कुछ नहीं हुआ तो खामकर तो मैं अब घुसता हूँ भाई एकदम लावा के close और यह एक मेर यह तो भाई अपने अंदर से arrow भी फेक सकता है और साथ में मुझे blind भी कर रहा था non-stop और यह राकिर कर भाई अभी लावा के अंदर गुसके मुझे उसे मानना पड़ा लेकिन मैंनों उसे पूरा कर दिया खतम और यह राम लोग का चौता बॉस और यह क्या है इसके हाथ पर आ चुके और यह क्या फोट रहे बीजीच में यह काम करता हो इस को पर मैं दूर से मानने का try करता हो यह लेकिन इस कला डशिया फो इतना कुछ मुझे लग लगनी रहा है और यह इसका नाम है nether act heart और यह इसका नाम तो पूछ जाद है खटना प्याль यह एक में बहाग का गया और यह देखो अभी फिर से घुश चुका भाई लावा के अंदर तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर आखरी कुछ हार्ट का बाकी है और यहाँ पर आखरी के दो बाकी है और इसके लिए मुझे जाना पड़ेगा जल्दी से नॉर्मल वाले वर्ल्ड में इसके बाद मैं यहाँ पर पहुच चुगा था नॉर्मल वाले वर्ल्ड में और यहाँ से मैं जाता हूँ एक और बॉस के पास और यहाँ पर इसको इन लोग ने बनाया होगा बोन वाले ब्लॉक से और फिर मैं उसे जाके बोलता हूँ कि अगर हिम्मत है तो आ मेरे बास और यहाँ पर आके मुझसे फाइटिंग कर तो फिर यह मेरी बात को मानता है और आता है भाई मुझे मारने के लिए और यहाँ पर इसके हाथ पर पूरे गोल गोल गूम रहे थे तो यहाँ पर मैं इसको पहले दूर से मारता हूँ और यहां पहले इसके स्केलिटन्स को मारना चालू करता हूँ और यहां पहले मैं इसके स्केलिटन्स को मार भी देता हूँ और फिर मैं जाता हूँ इससे फाइटिंग करने के लिए यहां लेकिन भाई यह बहुत देर तक के आस्मान में होता है और फिर उसकात मैंसे बोलता हो कि अगर है इमत तो तू यहां पे अच जमीन में और फिर हम लोग करेंगे fighting तो यह मेरी बात मानता है और फिर जो मैंसे मारता है एक fight तो बहुत दूर जाता है और मुझे इसकी कमजोरी मालूम चल चुगी थी जो की था एक सौड और इसे तो मैं इसको बहुत आसनी से मार सकता था कुछ ही हिट में तो बस मैं इसको बहुत टाइम तक के मारते रहता हूँ और यहाँ पे इसकी हेल्थ आदे से जादा कम हो जाती है और बीच बीच में पर मिलता है गो जो की बना हुआ था स्टोन से और कुछ उसकी हड़ी आती जो की मेरे बिल्कुल काम की नहीं होती है और निकल तो मैं फाइनल वाले बॉस को मानने के लिए तो यार आखिरकार मैं यहाँ पर आ चुगा था उस कोलेजियम के बाहर बस यहाँ पर मेरा पूरा और इसके अंदर बेकार साइडी है विए तर गरें चाहिए और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर रही हूं करता हूं ओ और इसके बासरो चल चलता हो काम करता हूँ मैं इसको रखता हूँ अपने हाथ में और इसके पास तो कुछ जादे दम है और देखो पीछे जो कुआ था इसको भी इसने पूरा जला के राक कर दिया और इसके बाद यह मुझसे बोलता है कि या तो तुम मेरे साथ मिल जाओ तो मैं तुम्हें छोड़ दू तो फिर मैं इसके पैरों पर वार करना स्टार्ट करता हूँ लेकिन उसके बाद भी मैं इसको मार नीपार रहा था तो मैं जली से यहाँ पर कुछ ब्रेट खाता हूँ और फिर से मैं इसके पैरों पर वार करना स्टार्ट करता हूँ और बस यहाँ पर एक दो हीट बाकी है क्योंकि हमको तो आखरी के एक दो बो मारतो इसको ओ भाई क्या बाते देखो मर गया आपे आखिरकार मैंने आपे साथ के साथ बॉस को निप्टा दिया तो मैं यहाँ आपे नॉर्मल वाला स्टोर बन के पूरी जिंदकी काटूँगा और अगर तुमको यह वीडियो देखने मता है तो इस वीडियो को लाइक करो और इस वीडियो का लाइक है में 5000 लाइक और नीचे जो तुम सब्सक्राइब का बटन दिख रहा जली से उस दबा दो क्यूंकि हमको 1 मिलन सब्सक्राइबर पहुचना है इस साल तक के तो बस मैं मिलता हूँ तुमसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई